पांच पाउली पुलिस स्टेशन अंतरगत एक अगरवत्ती की दुकान से चोरी की एक बड़ी वारदात सामने आ रही है जहां दुकान का ताला तोड़ कर एक अग्यात आरूपी ने दुकान से करीबन 7 लाख रुपे उड़ा लिये जानकरी के मताबिक फिर्यादी नितिन कुमार लक्षमन प्रसाद अगरवाल की पांच पॉली पुलिस स्टेशन अंदरगत मेंदीबाग पुल्या के पास में मामा अगरबत्ती नाम से दुकान है बताया जा रहा है कि फिर्यादी नितिन कुमार सुंबार 20 फरवरी को अपनी दुकान में ताला लगा कर अपने घर लोटे पर अगले ही सुभा उन्हें उनके दुकान के पडोस में से एक व्यक्ति को फोन आता है जो उन्हें इतिला फोन पर देता है कि उनकी दुकान का ताला टूटा हुआ है जानकरी मिलते ही फिर्यादी तुरंत अपनी दुकान पर पहुंचते हैं जहां उन्हें पता चलता है कि उनके कैश काउंटर में रखी वी तक्रीबन साथ लाक रुपे की रकम चोरी हो गई है इसके बाद फिर्यादी ने तुरंत मामले की जानकरी पांच पावली पुलिस को दी जिसके बाद पुलिस तुरंत मौके पर पहुंची और जांच परताल कर फिर्यादी को आश्वासन दिल आया कि उनकी चोरी की रख में जल से जल उन्हें लौटा दी जाएगी वहीं दुकान में लगे सेसी टीवी फुटेज को पुलिस खंगालते हुए मामले की आगे की कारवाई कर रही है मेरे नाम नितिन कुमार अगरवाल है और मेरे फुटा हुआ दरवाजा खुला हुआ दिख रहा है तो मैं यहां आया उस समय आने के बाद दिखने के बाद जो मेरे दुकान में कैश पड़ी थी साथ लाग रुपे के करीब वो गल्ले के सब पूरे तूटे ताटे थे सामान विखरा हुआ था और पूरा वो था तो जैसी आया मैं देखा तो मैंने पुलिस को इतला किया वन वन टूपे और उसके बाद में पाच पली स्टाफ पूरा आये और उन्होंने जो है पुरी कारवाई करने का वो किये उसके बाद क्राइम सब लोगों ने आके विजिट दिया और विजिट देके सर्थाना देते हुए बुले कि आप चिंता मत करो हमारे पूरे प्रयास से हम कोशिश करेंगे कि आपका जो है अच्छा हो करके रिकावर हो जाय करके इंबी से नियूस के लिए अकलेश भादवाच के साथ अकसा अंसारी की रिपोर्ट